आज मैं आपके लिए बहुत ही यूज़फुल वीडियो लाई हूँ, कैसे malai se ghee निकालते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा घी हमें मिले। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ये घर का घी, तो सबको ही बहुत पसंद आता है और सबसे प्योर होता है और किसी भी सब्जी में आप डालेंगे तो उसका टेस्ट डबल हो जाएगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक सीक्रेट शेयर करने वाली हूँ, कैसे मलाई से कम से कम मलाई से ज़्यादा से ज़्यादा घी निकालें। घी निकालने का सबसे आसान तरीका आज मैं बताने वाली हूँ। इस वीडियो के एंड तक बने रहें, सिर्फ पाँच मिनट में घी निकल जाएगा।
स्वागत है दोस्तों आपका अपने चैनल SG Food World में। अपने स्नेह और प्यार को बनाए रखें और सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
दूध उबालने के बाद एक लेयर सी क्रिएट होती है, वो मलाई मैं इकट्ठी करती जाती हूँ इन बाउल्स में और उसको फ्रीज़र में रख देती हूँ। अब घी बनाने के लिए मैंने इसे फ्रीज़र से निकाला है। उसके बाद तीस तीस सेकेंड के लिए इसको माइक्रोवेव में मैंने चला के गर्म कर लिया है। अगर आप गर्म नहीं करना चाहते तो एक डेढ़ घंटा पहले आप फ्रीज़र से निकाल देंगे तो ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आ जाएगी, तो आपको माइक्रोवेव में भी गर्म करने की इसको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कुछ लोग इस मलाई को इकट्ठा करके फ्रिज में भी रखते रहते हैं, पर उससे क्या होता है ना, मलाई में स्मेल आने लगती है, तो बेटर है कि फ्रीज़र में रखें। देखिए मलाई हल्की सी सॉफ्ट हो चुकी है। अब एक भारी तले की कढ़ाई लेंगे। मैंने यहाँ पे आयरन की कढ़ाई ली है। जो चार बाउल मलाई मैंने गर्म की थी माइक्रोवेव में, वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी। बहुत ही आसान तरीका मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। यहाँ पे बहुत तरीके हैं malai se ghee निकालने के, ये सबसे ईजीएस्ट तरीका है जिससे malai se ghee भी निकल जाएगा, bartan भी कम से कम यूज़ होंगे और स्मेल भी नहीं आएगी जो पूरे रूम्स में फैल जाती है malai se ghee निकालते वक्त। इसको मीडियम टू लो फ्लेम पर ही रखना है, हाई फ्लेम पर नहीं करें। malai se ghee निकलने के इस प्रोसीजर में थोड़ा टाइम तो लगता है, पर ज़्यादा नहीं लगेगा। बाकी प्रोसीजर्स जो भी हैं उसके अंदर बहुत टाइम लगता है, वो बहुत टाइम कंज्यूमिंग होते हैं। कंटिन्यूस चलाते रहिएगा। एक और अच्छी टिप मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, जब आप किचन में ऑलरेडी काम कर रहे हो तो बस इसे साइड में रख दीजिएगा, ये निकलती रहेगी, बीच बीच में हिलाते रहिएगा और आपको पता भी नहीं लगेगा कि कब malai se ghee निकलाया। मीडियम से लो फ्लेम पर इसे कंटिन्यूसली हिलाते रहेंगे। ये मलाई थोड़ी सी पीली आपको लग रही होगी, ये मलाई इसलिए पीली लग रही है क्योंकि मैं गाय का दूध लेती हूँ तो उस पर जो लेयर कटी होती है वो थोड़ी सी पीली होती है। अगर आप भैंस का दूध लेंगे या फिर फुल क्रीम मिल्क लेंगे तो वो जो मलाई है वो बिल्कुल वाइट होगी।
आप देख सकते हैं घी निकलना शुरू हो गया है, पर अभी भी थोड़ा टाइम लगेगा इसे पूरा घी निकलने में, तो इसको कंटिन्यूसली स्टर करते रहेंगे। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो जो हमें ट्रांसपेरेंट घी चाहिए वो नहीं निकल पाएगा, ये जलने लगेगा। और एक और बात दोस्तों, टोन मिल्क की जगह फुल क्रीम मिल्क लें, उससे बहुत फ़ायदे हैं। आपको अगर सब्जियों में डालने के लिए मलाई चाहिए तो वो मिल जाएगी, घर का प्योर देसी घी चाहिए तो वो निकल जाएगा। तो अपना नुकसान ना करें और फुल क्रीम मिल्क ही लाएं। यहाँ पे आपको एक बात का ख़ास तौर पे ध्यान देना है, अगर आपने ध्यान नहीं दिया तो जो ऊपर घी निकल रहा है वो लाल हो जाएगा और नीचे वाला पार्ट जल जाएगा और घी भी बहुत कम निकलेगा। इसलिए ध्यान देने वाली बात ये, घी निकालने में जल्दबाजी ना करें। इसको लो टू मीडियम फ्लेम पर कंटिन्यूसली स्टर करते जाएंगे। देख सकते हैं आप, घी निकलना प्रॉपर तरीके से शुरू हो गया है। बस दो मिनट और, और ये घी निकल जाएगा। अगर घी आपने जल्दी जल्दी निकाल लिया तो इससे क्या होगा ना, घी ज़्यादा अच्छे से पकेगा नहीं और इसमें फंगस भी लग सकती है। तो इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर अच्छे से स्टर करते रहेंगे और बस ये घी निकलने वाला है। देख सकते हैं आप, घी से जो खोया है, मावा है, वो अलग हो रहा है। बिल्कुल लो फ्लेम कर दीजिए, इसको कंटिन्यूसली स्टर करते रहिए। जो झाग बन रही है ना, ये साइन है कि घी और मावा बिल्कुल अलग हो गया है। फ्लेम को ऑफ कर देंगे, पर कंटिन्यूसली अभी भी स्टर करते रहेंगे एक मिनट के लिए। अब ना एक और टिप देती हूँ, यहाँ पे स्टील का बर्तन ही लीजिएगा, कांच का मत लीजिएगा, क्योंकि गरम-गरम होगा तो कांच का बर्तन चटक भी सकता है। उसके ऊपर एक कॉटन का पतला कपड़ा रखिएगा, सूती कपड़ा, और उसमें ये छानते जाइएगा। एक और बढ़िया चीज़ मैं आपको बताती हूँ, गरम-गरम छानने से क्या होगा ना, घी आपको ज़्यादा मिलेगा क्योंकि ये प्रॉपर तरीके से छन जाएगा आसानी से। जब ठंडा हो जाता है ना तो ये थोड़ा जम जाता है, तो घी प्रॉपर तरीके से निकलता नहीं है, तो इसको गरम-गरम में छान लें। तो बढ़िया सा प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ घी घर पे रेडी है। आप देखेंगे जब ये बनेगा ना, पूरे घर में खुशबू फैल जाएगी। कॉटन के कपड़े को ना हल्का सा किसी भारी चीज़ से दबा लेंगे। देखिए कितना सारा घी और निकला है। ये प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ घी ना आसानी से निकल जाएगा, घर पे कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अभी वीडियो में बने रहें, एक और बहुत बढ़िया टिप मैं आपके साथ शेयर करूंगी। ये जो खोया है जो बचा हुआ, देखिए कितना ब्राउन सा बढ़िया सा खोया है। ये किसी भी मिठाई में आप यूज़ करें, बहुत बढ़िया बनती है। इसको फेंकिएगा मत। आप घी को किसी भी प्लास्टिक जार में या किसी भी ग्लास जार में इकट्ठा करते रहिए। देखिए 700 से 800 ग्राम के करीब मलाई थी, उसमें से निकला है ये आधा किलो घी, शुद्ध देसी घी है। तो ऐसी ही बढ़िया बढ़िया टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ मैं रेसिपीज़ आपके लिए लाती रहूँगी। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.